Welcome guys, JK Loan Job channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए JK Loan Job चैनल को और पाते रहिए बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम के लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और प्रिपरेशन। तो आज हम डिस्कस करने वाले फिजिक्स यानी कि भौतिक विज्ञान के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो आपके बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम में अक्सर पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से क्या प्रक्षेपीय गति में स्थिर रहेगा? Which of the following is constant in a projectile motion? वेग का क्षैतिज घटक, वेग का ऊर्ध्वाधर घटक, प्रक्षेपण वेग या प्रक्षेपण वेग का परिणामी। बताइए। करेक्ट ऑप्शन पहले आपको चूज करना है, उसके बाद इसका राइट ऑप्शन मैं बताऊंगा। इससे आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी, साथ में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी आपके हो जाएंगे। फिजिक्स का है, केमिस्ट्री का हम कर चुके थे, बायोलॉजी का भी हम कर चुके थे, ठीक है। I hope आपने टिक लगा दिया होगा। देखते इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। और जिन जिन का राइट ऑप्शन है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। वेग का क्षैतिज घटक प्रक्षेप गति में स्थिर रहता है, राइट। जिनका ये वाला ऑप्शन सही था, ये इस पर टिक लगाया था, उन स्टूडेंट को बहुत बहुत बधाई। और मैं आपको बता दूं कि हमारा एक और चैनल है GK MCQ MK channel, वहाँ पर भी हम आपकी तैयारी करवाते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, थोड़ा सा एडजस्ट तो करना ही पड़ेगा। यंग के डबल स्लिट प्रयोग में विवर्तन का प्रकार है। In Young double slit experiment the type of diffraction is Fresnel, Fresnel और फ्रॉनहोफर दोनों, इनमें से कोई नहीं, या फिर फ्राउनहोफर। अब बताओ इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। यंग के डबल स्लिट प्रयोग में विवर्तन का प्रकार है। टिक लगा दो, किसी पर भी लगाओ, बट आपको टिक तो लगाना ही है। इससे आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी और जो भी गलतियां करनी यहाँ पर करो, एंट्रेंस एग्जाम में गलतियां नहीं करनी है। मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूं कि आप सभी पे सही टिक लगाओ, वहाँ कम से कम ऑलमोस्ट 75 पर तो आपको सही पे लगाना है। तो यहाँ पर भी लगा दिया होगा, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेस्नल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, थोड़ा सा लॉन्ग है बट इजी है। एल आर सर्किट में टी इज इक्वल टू जीरो पर बैटरी जोड़ी गई है। इस जोड़ के तुरंत बाद निम्न में से कौन सी राशि शून्य नहीं होगी? सर्किट में धारा, बैटरी में चुंबकीय क्षेत्र ऊर्जा, या फिर प्रेरक में प्रेरित विद्युत वाहक बल, या फिर आपका बैटरी के द्वारा दी जाने वाली शक्ति।
सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका प्रेरक में प्रेरित विद्युत वाहक बल। अगला क्वेश्चन है, लॉन्ग है बट इजी है। बहुत सारे स्टूडेंट लॉन्ग क्वेश्चन को देख के डर जाते हैं, बट उनको डरने वाली बात नहीं है। अगर लॉन्ग क्वेश्चन है इसका मतलब और इजी है, क्योंकि बहुत सारी बातें उसने क्लियर कर दी है, तो डरना नहीं है लॉन्ग क्वेश्चन देख के। लिखा हुआ है यहाँ पे, एक वर्तीय डिस्क जो लोहे और एल्यूमिनियम से बनाई गई है, इसके जड़त्व आघूर्ण को एक ज्यामितीय अक्ष के सापेक्ष अधिकतम रखने के लिए इस प्रकार तैयार किया जाना चाहिए। किस प्रकार किया जाना चाहिए? A circular disc is to be made using iron and aluminium to keep its momentum of interior the maximum about the geometrical geometrical of the axial should to be prepared that. Option है आपके सामने, एल्यूमिनियम अंदर और लोहा चारों ओर, एल्यूमिनियम और लोहे की परत एक के बाद हो, या फिर लोहे की चादर दोनों बाहरी सतहों पर और एल्यूमिनियम की चादर अंदर की सामग्री के रूप में हो, लोहा अंदर और एल्यूमिनियम चारों ओर। लगा दिया हुआ टिप, तो इसका राइट ऑप्शन आपका एल्यूमिनियम अंदर और लोहा चारों ओर। ठीक है, एल्यूमिनियम जो होगा वो अंदर होगा और लोहा चारों ओर होगा। ठीक है, जिन जिन स्टूडेंट का ईमानदारी से सही था बहुत बहुत धन्यवाद, और जिनका गलत था, हाँ बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे सर हमारे बारह सही है, तेरह सही है। लगभग आप पंद्रह में से अगर बारह तेरह कर रहे हो ना तो आपकी कंडीशन ठीक ठाक है। ठीक है, बारह तेरह पंद्रह में से कर रहे हो तो अच्छी बात है, लेकिन जो लगभग नौ दस कर रहे हैं तो उनकी थोड़ी नौ भी कर रहे हैं तो ख़राब बात है। ठीक है, तो बारह तेरह तक तो आपको सही जाना ही चाहिए। अगर नहीं जा रहा है तो क्या करें सर, जितने भी वीडियो हमने बनाए हैं आपके लिए दोबारा से देखो उनको, यही आपकी सजा है। अगर आपके पंद्रह में से नौ दस ही सही हो पा रहे तो ठीक है, क्योंकि आपको ज़रूरत है थोड़ी प्रैक्टिस करने की। अगर प्रैक्टिस करोगे तो सब कुछ ईजी हो जाएगा। आपने सो, सोचा होगा ना कि कभी-कभी आप सोचते हैं कि सर टैलेंट, टैलेंट क्या होता है? टैलेंट कुछ नहीं होता, बस प्रैक्टिस होती है। अगर कोई भी चीज़ की प्रैक्टिस करेगा ना तो वो पॉसिबल हो जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, एक शुद्ध अर्धचालक थोड़ा सा चालक की तरह व्यवहार करता है। A pure semiconductor behave slightly conductor. कमरे के तापमान पर, उच्च ताप पर, इनमें से कोई नहीं, निम्न ताप पर। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका कमरे के तापमान पर। अगला क्वेश्चन है, एक सीटी 450 हर्ट्ज में स्थित प्रक्षेप की ओर 33 मीटर पर सेकंड की चाल से आ रही है। प्रेक्षण द्वारा सुनी जाने वाली आवृत्ति है 409 हर्ट्ज, 500 हर्ट्ज, चार सौ उनतीस हर्ट्ज या फिर 517 हर्ट्ज। और गाइज मैं आपको बता दूं BSC NURSING में इतना स्कोप है, हर जगह स्कोप है, कोई भी फील्ड नहीं बच रहा कि जहाँ स्कोप नहीं है। हर सेक्टर में देख लो, गवर्नमेंट, प्राइवेट, बिजनेस सेक्टर, ठीक है, हर सेक्टर में देख लो, फार्मा को, पैरामेडिकल, ठीक है, हर डिपार्टमेंट में इसकी रिक्वायरमेंट होती है। हॉस्पिटल सेक्टर में, टीचिंग सेक्टर में, रेलवे में देख लो, मिलिट्री में देख लो, पुलिस फोर्स में देख लो, एयरफोर्स में देख लो, हर जगह BSC NURSING की रिक्वायरमेंट होती है। तो मैं आपसे ये आशा करता हूँ कि नंबर लाने का प्रयत्न करो गवर्नमेंट कॉलेज में जितना हो सके। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस रखो ताकि आपको इसी प्रकार की नॉलेजफुल वीडियो मिलती रहे। तो टिक लगा दिया होगा वैसे आपने, स्कोप जान के तो लगाया होगा ना, कितना सारा स्कोप है, तो नंबर तो लाना ही चाहिए। देखो बेरोजगार तो कोई नहीं रहेगा इसको करने के बाद, ये तो श्योर है। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका 500 हर्ट्ज। अगला क्वेश्चन है, एक कण वर्तीय पथ पर घूम रहा है, कण का केंद्राभिमुख त्वरण व्युत्क्रमानुपाती है कण की त्रिज्या के, कण के द्रव्यमान के, कण के वेग के, इनमें से कोई नहीं। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका कण की त्रिज्या के। अगला क्वेश्चन है, एक गोली इस प्रकार मारी जाती है कि वह मेज पर रखे गुटके में बिध जाती है। यदि मेज घर्षण रहित हो तो गतिज ऊर्जा सुरक्षित रहती है, स्थितिज ऊर्जा सुरक्षित रहती है, गतिज और स्थितिज ऊर्जा सुरक्षित रहती है या फिर संवेग सुरक्षित रहता है। एक गोली इस प्रकार मारी जाती है कि वह मेज पर रखे गुटके में बिध जाती है। यदि मेज घर्षण रहित हो तो। क्वेश्चन को समझना है गाइज और उसके बाद आपको आंसर देना है, ठीक है। जब तक क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा आपके तो कोई उम्मीद मत रखना आंसर सही देने की। क्वेश्चन समझ में आ गया तो आप चांसेस है कि टिक लगा पाओगे। लगा दिया हुआ, इसका जो राइट ऑप्शन होगा आपका संवेग सुरक्षित रहता है। अगला क्वेश्चन है, एक धारावाहक चालक उत्पन्न करता है, एक करंट कैरिंग कंडक्टर प्रोडक्ट्स, यानी कि न चुंबकीय क्षेत्र और न ही विद्युतीय क्षेत्र, विद्युतीय और चुंबकीय क्षेत्र दोनों, सिर्फ विद्युतीय क्षेत्र और सिर्फ चुंबकीय क्षेत्र। यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड से और इलेक्ट्रिकल फील्ड से तो क्वेश्चन आता ही आता है हंड्रेड परसेंट। मैग्नेटिक वाला चैप्टर देख लेना, पढ़ लेना जितना आपको टाइम मिल पा रहा है। मैग्नेटिक से क्वेश्चन आता ही आता है हंड्रेड परसेंट आपके BSC NURSING ENTRANCE EXAM में। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका विद्युतीय और चुंबकीय क्षेत्र दोनों। ठीक है, तो एक धारावाहक चालक क्या उत्पन्न करता है? इलेक्ट्रिकल फील्ड, यानी कि आपका इलेक्ट्रिकल फील्ड भी करता है और मैग्नेटिक फील्ड भी करता है उत्पन्न, जिसमें करंट बह रहा होता है उस तार में। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन गाइज आपका, एक 220 वोल्ट एसी ज़्यादा खतरनाक है या फिर 220 वोल्ट डीसी, यानी कि एक 220 वोल्ट एसी ज़्यादा खतरनाक है 220 वोल्ट डीसी से। क्यों? A 220 volt AC is more dangerous than 220 volt DC because AC का पीक वोल्टेज 220 वोल्टेज से कहीं ज़्यादा है। शरीर एसी को कम प्रतिरोध देता है, डीसी प्रतिकर्षित करता है, एसी आकर्षित करता है। सो सिंपल इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका एसी का पीक वोल्टेज 220 वोल्टेज से कहीं ज़्यादा है। ठीक, ऐसे क्वेश्चन आते हैं आपके। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस रखो, आप तो मिलते रहेंगे खजाना इस तरह का आपको तो। ठीक है ना, खजाना पाने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस, और सारी नॉलेज आ जाएगी। और जो हमारा साइंस MK CHANNEL है वहाँ पर हम आपको जानकारी देते रहते हैं, कहाँ पर कितना स्कोप है, कहाँ पर क्या है, काउंसलिंग कैसे होती है, फॉर्म कैसे भरा जाता है, सब कुछ हम आपको वहाँ पर जानकारी देते रहते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगला क्वेश्चन है, बोहर मॉडल के अनुसार लिथियम परमाणु जो कि दो गुना आयोनाइज्ड की न्यूनतम अवस्था से एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए न्यूनतम आवश्यक ऊर्जा है चालीस पॉइंट आठ, one point five one, one hundred twenty two point four, thirteen point six. बताओ। बोर मॉडल तो सब जानते हैं, साइंस के स्टूडेंट हो आप, नाइन्थ से आठ से पढ़ते आ रहे होंगे। सो गाइज इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका 122.4। अगला क्वेश्चन है, तीन प्रतिरोध जिनमें से प्रत्येक फोर ओम है, एक समबाहु त्रिभुज के रूप में जुड़े हैं। दो कोनों के बीच प्रभावी प्रतिरोध होगा। Three resistant each of the four ohm are connected in the form of the equilateral triangle. The effective resistance between two corner is, बताओ। समबाहु त्रिभुज के रूप में जुड़े हुए, तो आपको दोनों कोनों के बीच प्रभावी प्रतिरोध बताना है। सो इसको आप पहले रफ में करना होगा आपको, इसको वीडियो को पॉज करके आप रफ में कर सकते हो या फिर कोई भी खाली पेज लेके देख लो आप। पेन तो होगा ना आपके पास, मैंने बोला था कि ऐसे फिजिक्स में पेन कॉपी लेके बैठा करो, क्योंकि न्यूमेरिकल आ जाते हैं, कुछ न्यूमेरिकल आपसे पूछ लिए जाते हैं, कुछ सवाल आपके BSC NURSING ENTRANCE EXAM ज़्यादा नहीं पूछे जाएँगे, कुछ न्यूमेरिकल भी आते हैं आपके, ठीक है ना। और आपके BSC NURSING ENTRANCE EXAM में एक पेज भी दिया जाता है आपको रफ कार्य के लिए, जहाँ पर ऑनलाइन होता है ना उनके लिए दिया जाता है, क्योंकि अगर ऑफलाइन होगा तो आपको वैसे बेसिकली एक पेज मिल जाएगा, बट जिनके ऑनलाइन एंट्रेंस एग्जाम होता है उनके लिए एक पेज दिया जाता है और पेंसिल दी जाती है, पेन नहीं दिया जाता, ठीक है, पेंसिल दी जाती है। और जिनके ऑफलाइन होता है तो उनको तो एक पेज ऑलरेडी मिल जाता है। तो अभी आप कर सकते हो प्रैक्टिस आंसर देने की कि थ्री बाई एट ओम होगा, एट बाई थ्री ओम होगा, या फिर एट ओम होगा, या फिर बारह ओम होगा। I hope आपने रफ पे किया होगा, अवश्य ईमानदार स्टूडेंट होंगे उन्होंने तो किया भी होगा और आंसर मैच भी कराया होगा फिर, और जो आंसर आया होगा उस पर टिक भी लगाया होगा, तो ऐसे स्टूडेंट निकल पाएँगे जरूर देखना। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एट बाई थ्री ओम, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो, इसको मैं फिर सोल्व करवा दूंगा। वैसे बेसिकली आ गया होगा, इतना ज़्यादा ये नहीं इसमें, ठीक है, बच्चों वाला क्वेश्चन है, ऐसे मान के चलो। अब अगर फिर भी नहीं आया ना तो कमेंट कर दो आप, तो अगले वीडियो में इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा। अगला क्वेश्चन है, लॉन्ग है थोड़ा सा ये, बट इजी है। तीन समान आवेश एक वक्र के तीन कोनों पर रखे जाते हैं। यदि Q1 Q2 के बीच लगने वाला बल F12 और Q1 Q3 के बीच लगने वाला बल F13 है तो F12, अ, F13 बलों का अनुपात है one by two under root two one by under root two two. बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा।
सो गाइस इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका टू। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रकाश सरल रेखा में गति प्रतीत होता है क्योंकि light appearance to travel in the straight line because यह वातावरण के द्वारा नहीं सोखी जाती, इसकी तरंगदैर्ध्य बहुत कम होती है, इसका वेग ज़्यादा है, यह वातावरण से परावर्तित हो जाती है। बताइए गाइज, लगा दिया टिक। अगला क्वेश्चन, इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा, इसकी तरंगदैर्ध्य बहुत कम होती है जी, ठीक है। तो तरंगदैर्ध्य बहुत कम होती है तो प्रकाश सरल रेखा में गति करता प्रतीत होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, लॉन्ग है बट इजी है, और यहाँ से विमाएँ तो आपसे पूछी जाती है, तो विमाएँ अवश्य याद कर लेना, इलेवेंथ की बुक में मिल जाएगा, कुछ क्वेश्चन इलेवेंथ से भी आते हैं आपके, ठीक है, ट्वेल्थ से ज़्यादा आते हैं कंपेयर टू इलेवेंथ। समीकरण आपके सामने दी हुई है कि विमा होगी जहाँ पर पी दाब, एक्स दूरी और टी समय है। तो आपको समीकरण जो दी हुई है उसमें ए बाय बी की विमा क्या होगी बताओ। क्वेश्चन को समझ सकते हो, पहले पॉज करके भी समझ सकते हो, फिर ये जो चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं उनको टिक लगा सकते हो। I hope guys आपने रफ पेज पे इसको किया भी होगा और सही पे टिक लगाया भी होगा, क्योंकि आपको एंट्रेंस एग्जाम करे करना है, आपको अपना फ्यूचर बनाना है, ठीक है। तो अवश्य आपने किया होगा, इतना मेहनत तो करना ही पड़ता है गाइज, थोड़ा सा एफर्ट तो लगाना ही पड़ता है, ठीक है, तभी जाके आपको सफलता मिल पाती है। सो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा, और guys government college government college ही होता है, मैं आपको बता दूं, फीस कम होती है, फैसिलिटी अधिक होती है, वैल्यू अधिक होती है, प्लेसमेंट अधिक होता है, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका एम अपॉन टी वाई, इसको टू बोल सकते हो। तो राइट ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, फोर वाला, ठीक है। तो ये हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। सो गाइज मैं आपको रिकमेंड करूंगा, देखो हम रेगुलर इसी प्रकार के फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी की वीडियो डाल रहे हैं, तो आपके नीचे JK Loan Job आपको दिख रहा होगा, तो उस पर क्लिक करते हैं आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। और हमारा जो GK MCQ MK channel है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, GK MCQ MK, तो वहाँ पर भी आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिल जाएंगे, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको भी जाके सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो उसको भी मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ आपको।
सो गाइज अगर आप ऐसे यूट्यूब पे जाके भी सर्च करो, कर लोगे ना GK MCQs MK, फिर भी आपको इस प्रकार का लोगो दिखाई देगा। ये हमारा चैनल है दूसरा वाला, ठीक है। इस पर आपको क्लिक कर देना है तो आपको ये देख वीडियो के सेक्शन पे जाके सारे वीडियो देख सकते हो। यहाँ पर भी हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन अपलोड करते हैं। ये देखिए, ये देखिए, कोई कमी नहीं है हमारी तरफ से। बस आपको देखो लॉन्ग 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 वीडियो है, चालीस मिनट के, तीस मिनट के, तो आप इनको भी देख सकते हो। इस लिंक, ये जो चैनल है इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाके फॉलो कर सकते हो। ओके, धन्यवाद।